नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Abhay Kumar Sharma और आज हम लोग इस कैरेक्टर का रीटोपोलॉजी करेंगे। तो रीटोपोलॉजी क्या होता है? रीटोपोलॉजी बेसिकली टोपोलॉजी क्या होता है? टोपोलॉजी एक मेश का जो वायर फ्रेम है वो कैसे बनाया गया है, उसका स्ट्रक्चर क्या है, इसी को टोपोलॉजी बोलते हैं। और रीटोपोलॉजी कहने का मतलब इसकी टोपोलॉजी हम लोग दोबारा बनाएंगे। तो दोबारा क्यों बनाना पड़ेगा? क्योंकि ये जो कैरेक्टर है अभी इतना डेंस है, इतना इतने ज़्यादा पॉलीगॉन्स हैं इसके अंदर कि इसको अगर हम लोग चाहें कि इसको एनिमेट करें तो ये काफ़ी डिफ़िकल्ट है और ये बहुत ही स्लो चलेगा और ये मतलब यूजेबल नहीं होगा, ठीक है। तो हम लोगों को अपने एनिमेशन के हिसाब से एक ऐसा टोपोलॉजी क्रिएट करना है जो कि हल्का हो और जो एनिमेशन के हिसाब से हो, ठीक है। तो इसके लिए टोपोलॉजी रीटोपोलॉजी करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो मैंने बताया था कि एक तो आपका आर्टिस्टिक साइड होता है जहाँ पे आप स्कल्प्ट करते हैं कैरेक्टर को, और दूसरा टेक्निकल साइड है जहाँ पे हम लोग इसकी रीटोपोलॉजी करेंगे अभी। तो यहाँ पे क्या है कि मैं इसके रीटोपोलॉजी का बेसिक्स आप मैं, मैं यहाँ पे आपको उसमें नहीं जा रहा क्योंकि वो काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा, ठीक है। पिछला वीडियो वैसे भी काफ़ी लंबा हो गया था, बहुत कम लोगों ने उसको देखा है, उसका वॉच टाइम बहुत कम है। तो मैं अभी इसको थोड़ा थोड़ा बाइट साइज़ में क्रिएट करता हूँ, छोटा साइज़ में क्रिएट करता हूँ ताकि आपको ज़्यादा डिफ़िकल्टी ना हो, टाइम वेस्ट ना हो। तो मैं यहाँ पे ज़्यादा बकबक ना करते हुए मैं सीधे पॉइंट पे आता हूँ। तो इस वाले वीडियो में हम लोग क्या करेंगे कि इसका पहले तो हम लोग को Retopology Setup करना पड़ेगा। रीटोपोलॉजी कैसे करेंगे वो सेटअप करना पड़ेगा, वो सेटअप हम लोग इस वीडियो में करेंगे। और जो जो बेसिक जो लूप्स हैं, एटलीस्ट जो फेस इस ये जो बॉडी है, मेन बॉडी है, उस पर जो Main loops है वो हम लोग इसमें क्रिएट करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में इसको हम लोग हो सकता है कि जैसे एक वीडियो इसका हो गया, एक वीडियो हैंड का हो जाएगा, एक वीडियो फीट का हो जाएगा। और उसके बाद फिर हम लोग को आगे क्या क्रिएट करना है, जैसे इसका माउथ है वो सब हम लोग आगे क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो पहले सेटअप करते हैं। सेटअप करने के लिए क्या करेंगे हम लोग, ओके, तो हम लोग पहले एक प्लेन क्रिएट करते हैं। पहले तो मैं ये जो कर्सर है इसको मैं ले आता हूँ सेंटर में और स्क्रीन कास्ट कीज़ ऑन कर लेते हैं, इसको बंद कर देता हूँ। ओके, तो एक प्लेन क्रिएट करेंगे। प्लेन लिया मैंने और इसको मैं रोटेट कर लूँगा 90 डिग्रीज़ इस तरीके से। और इसके बाद इसको छोटा कर लेते हैं, इधर ले आता हूँ मैं, छोटा कर लिया, ठीक है। और अभी मुझे इसके ऊपर इसको ये करना है क्योंकि हम लोग को टोपोलॉजी इसके ऊपर क्रिएट करना है, क्योंकि हम मेरा मॉडल ऑलरेडी क्रिएट किया हुआ है, बस मेरे पास जो इन्फॉर्मेशन है 3D का वो ऑलरेडी है, बस उसके हिसाब से मुझे उसका टोपोलॉजी क्रिएट करना है। तो इसको यहाँ पे कैसे लाएंगे, यहाँ पे अगर हम ले जाएंगे तो ये तो इसके अंदर जा रहा है, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग करते हैं स्नैप और यहाँ पे हम लोग यूज़ करेंगे फेस प्रोजेक्ट, ठीक है। तो फेस प्रोजेक्ट में आपको बस ध्यान देना है कि जब हम लोग इसको ऐसा करते हैं तो इसका जो फेस, इसका जो ये जो ज्योमेट्री है ये इस इस जो थ्री डी मॉडल है यहाँ पे इसके फेस पे वो प्रोजेक्ट हो रहा है, ठीक है। तो अभी अगर मान लीजिए कि मैंने अभी आप देखेंगे ध्यान से कि यहाँ पे ये यहाँ पे यहाँ पे आपको एक एक ऐसा राउंड दिख रहा है और वो स्नैप हो रहा है, जो कि ऐसा चाहिए नहीं। हम लोग को क्या चाहिए कि इसका एक एक वर्टिसेस, इसका एक एक वर्टिक्स जो है, इसके जो वर्टिसेस हैं वो सब पूरे सरफेस पे स्नैप हो जाए। तो वो कैसे कर सकते हैं हम लोग, इसके अंदर एक ऑप्शन है जिसको हम लोग बोलते हैं प्रोजेक्ट इंडिविजुअल एलिमेंट्स। अभी अगर हम लोग करेंगे तो ये पूरा का पूरा इसके ऊपर आ गया, ठीक है। अभी आपको ध्यान रखना ये है, अभी आपको ध्यान रखना है कि जो फेस प्रोजेक्ट में जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि जब प्रोजेक्शन आप कर रहे हो तो आप मतलब सामने में करें, ऐसा नहीं कि तिरछा हो गया, ऐसा ऐसा प्रोजेक्शन नहीं किया जाता है, ठीक है, नहीं तो वो गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रंट में करें हमेशा, ओके। अभी इसको हम लोग को दिखाई देना चाहिए, दिख नहीं रहा, तो इसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, हम्म, आ, सबसे पहले तो हम लोग यहाँ जाते हैं और ये जो मैट कैप है इसको मैं चेंज कर देता हूँ ताकि मुझे थोड़ा क्लियर दिखाई दे, ठीक है। और ये जो ऑब्जेक्ट है इसको मैं एक मटेरियल दे देता हूँ, इसका जो ऑब्जेक्ट का जो प्रॉपर्टीज़ है इसमें जाएंगे हम लोग और यहाँ पे कलर चेंज कर देंगे, और कलर चेंज करेंगे कुछ ब्लू हो गया, ये पिंक ले लेते हैं, चलिए पिंक पिंक ले लिया, ठीक है। तो ये दिख नहीं रहा यहाँ पे क्योंकि हम लोग को यहाँ से चेंज करना पड़ेगा। मटेरियल ऑब्जेक्ट तो है, मटेरियल आता है, ऑब्जेक्ट होना चाहिए, ऑब्जेक्ट सेलेक्टेड है, हो सकता है इसका जो फेसेस है वो उल्टा हो तो हम लोग को इस साइड में दिखे, यस पीछे साइड में दिख रहा है, यानी कि इसका जो फेसेस है वो फ्लिप्ड है। तो इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको दोबारा हम लोग बाहर की तरफ कर सकते हैं या उसको फ्लिप कर सकते हैं। उसके लिए शॉर्टकट है शिफ्ट एन, तो ये होना चाहिए शिफ्ट एन। और ये दिख नहीं रहा, इसके इसके पीछे वजह ये है कि इसको हम लोग इन फ्रंट कर देंगे तो ये दिखने लगेगा, शिफ्ट एन करेंगे तो ये रिकैलकुलेट करता है आउटसाइड, तो ये हो गया। अगर मान लीजिए नहीं दिख रहा तो शिफ्ट एन दबा सकते हैं आप, ठीक है। आ, तो ये हो जाने के बाद इसको थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट कर देता हूँ मैं ऐसा, ठीक है। तो ये अपना नीचे का भी दिखेगा, ठीक है, और ऐसे भी है। तो अभी यहाँ पे क्या है, एक नया फीचर इस blender में लॉन्च हुआ है, क्योंकि जनरली हम लोग क्या करते हैं कि ये यूज़ इसके साथ साथ ये जो फेस प्रोजेक्ट है इसके साथ साथ हम लोग एक मॉडिफायर यूज़ करते हैं रिटोपोलॉजी के लिए, जिसका नाम है श्रिंक रैप। लेकिन अभी हम लोग को श्रिंक रैप यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे, ठीक है। वो क्यों नहीं है वो बताता हूँ मैं।
जैसे कि मान लीजिए कि मेरे पास ये ऑब्जेक्ट है, ये ये एक मैश है, इसको मैं क्या करता हूँ कि एक सर्कल में हम लोग इसको कर लेते हैं, ठीक है। मतलब एक इसका एक लूप क्रिएट कर लेते हैं, ठीक है। वो प्रॉब्लम क्या है वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। और यहाँ पे मिरर हम लोग का, हम लोग ऑन कर लेंगे ताकि हम लोग को बैक साइड का क्रिएट, मतलब जो दूसरा ऑपोजिट साइड उसको हम लोग क्रिएट ना करना पड़े, तो मिरर डाल लेते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे क्लिपिंग भी ऑन कर लेते हैं, तो हम लोग आराम से इसको ऐसे स्नैप कर सकते हैं सेंटर में। यह हो गया, ठीक है। यहाँ पे क्लिपिंग ऑन है, ओके। तो अभी अगर मान लीजिए कि मेरा फेस प्रोजेक्ट ऑन है और अगर मुझे मान लीजिए एक यहाँ पे नीचे मैं क्रिएट करना चाहता हूँ, मैं एक एक इस तरीके से सेगमेंट मैंने क्रिएट किया, लेकिन प्रॉब्लम क्या होता है फेस प्रोजेक्ट में, ये देखिए, क्योंकि ये फेस प्रोजेक्शन जो है वो आपको फ्रंट से करना पड़ता है और जो भी सरफेस होता है उसके ऊपर ये प्रोजेक्ट हो जाता है, तो ये इस तरह का प्रॉब्लम आपको क्रिएट हो जाएगा जो हम लोग को नहीं चाहिए। तो उसमें मतलब जो ओल्ड तरीका था वो क्या क्या था कि इसको हम लोग इंडिविजुअल करना पड़ता था। जैसे मान लीजिए यहाँ से लिया, फिर ये ऐसे, फिर ये ऐसे, फिर ये ऐसे करते, तो काफ़ी टाइम वेस्ट होता था उसमें। Shrink wrap, shrink shrink wrap कहाँ गया, श्रिंक रैप से थोड़ा बहुत इसमें हेल्प मिलता है, लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा, उससे ज़्यादा बेहतर ऑप्शन अभी यहाँ पे है फेस नियरेस्ट। और इसके लिए ज़रूरी है कि आप जो blender का वर्जन यूज़ कर रहे हैं वो लेटेस्ट वाला हो, 3.3.0 एटलीस्ट, ठीक है, तभी आप इसको यूज़ कर पाएंगे, ओके, या इससे लेटेस्ट हो। अभी के टाइम में, मतलब इस जिस समय मैं ये tutorial रिकॉर्ड कर रहा हूँ उस समय के हिसाब से ये फीचर नया है, फ्यूचर में ये तो ऑलरेडी पुराना हो जाएगा। तो क्या करना पड़ेगा, डबल क्लिक करेंगे और इसको एक बार एक्सट्रूड करता हूँ मैं, तो देखिए कि ये सारे जो नए वाले फेसेस क्रिएट हुए हैं वो प्रॉपरली अपनी जगह पे हुए हैं, ठीक है। तो ये हो गया, तो ये एक प्रॉब्लम सॉल्व हो गया हम लोग का। यहाँ पे और भी चीज़ें हैं, जैसे बैक फेस कलिंग है, तो ये मैं ऑन कर देता हूँ, मतलब पीछे वाले जो फेसेस है उसे स्नैप नहीं होगा। और क्या है, फेस नियरेस्ट स्टेप्स में मैंने एट रखा है, ठीक है, इसको आप बढ़ा सकते हैं। जनरली ये शायद बाय डिफ़ॉल्ट वन रहता है, इसको मैंने एट करके रखा हुआ, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा, हम मेरा मतलब हम लोग का जो मेन जो ये है वो पूरा हो गया है। यहाँ पे सिर्फ एक चीज़ क्या है कि ये जो पीछे के जो फेसेस दिख रहे हैं वो मुझे नहीं चाहिए। तो और यहाँ पे देखिए ये वायर फ्रेम भी नहीं दिख रहा, तो अगर वायर फ्रेम देखना चाहते हैं तो आप मिरर यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मिरर ऑन करेंगे तो यहाँ पे ये ऑन हो जाएगा, मतलब मिरर का ये वाला जो एडिट वाला पोर्शन है केज, ठीक है। या फिर अगर मान लीजिए आपको डिस्टर्ब हो रहा है काम करने में तो आप मिरर को भी ऑफ कर सकते हैं।
तो ये ऑफ कर देता हूँ मैं। और इसके बाद जो, जो फेसेस जो दिख रहे हैं, ये बैक साइड के फेसेस जो हम लोग को नहीं देखना है, तो उसके लिए आप यहाँ जा सकते हैं और बैक, बैक फेस कलिंग जो है इसका ऑन कर सकते हैं। बैक फेस कलिंग यानी कि जो बैक साइड के फेसेस हैं वो आपको नहीं दिखेंगे। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे उल्टा हो रहा है, यहाँ पे बैक फेसेस ही दिख रहे हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, रिकैलकुलेट करेंगे, शिफ्ट एन, और ये सही हो जाएगा। ठीक है, अभी सिर्फ प्रॉब्लम ये है कि ये बैक साइड के वर्टिसेस यहाँ पे दिख रहे हैं, जो जिसका फ़िलहाल मुझे कोई सॉल्यूशन नहीं मालूम। ठीक है, ये आप हो सकता है कि blender का जो नेक्स्ट वर्जन आए या उसमें ये फीचर ऐसा आ जाए कि हम लोग ये, ये बैक साइड का ना दिखे, क्योंकि यहाँ पे जैसे गलती से सेलेक्ट होके फिर ये मूव हो सकता है, इस तरह का प्रॉब्लम होता है। तो इस तरह की चीज़ों को जनरली हम लोग अवॉइड करते हैं। बट मान लीजिए कि आपको बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड पीस पे यहाँ पे काम कर रहे हैं और पीछे का चीज़ जो है वो आपको डिस्टर्ब कर रहा है वायर फ्रेम, तो उसका एक तरीका ये भी है कि आप अल्ट बी से एक, एक इस तरह का क्रिएट कर सकते हैं जहाँ पे ये स्पेसिफिकली उसी पार्ट पे आप फोकस होके अपना काम कर पाएंगे। इससे बाहर जाना है तो फिर से अल्ट बी दबाएंगे और हम लोग वापस आ जाएंगे। तो इस तरह के टूल्स आप यूज़ करके आप you know retopology कर सकते हैं। तो ये बेसिक सेटअप है जो हम लोग का पूरा हो गया। अभी हम लोग क्या है, यहाँ पे जो जो मेन main loops है वो मैं क्रिएट करता हूँ। तो मुझे फ़िलहाल ये नहीं चाहिए, तो मैं इसको एक काम करते हैं, पहले तो सिर्फ मुझे ये मैश चाहिए, ये आँखें वाँखें जो है हटा देता हूँ मैं। तो हाइड कर सकते हैं, इसको सेलेक्ट करके एच दबाएंगे तो हाइड हो जाएगा। या फिर आप मान लीजिए कि मुझे ये चाहिए, ये चाहिए, बाकी कुछ और नहीं चाहिए, तो मैं शिफ्ट एच दबाऊंगा तो वो ऑटोमेटिकली चला जाएगा। ठीक है, तो अभी हम लोग आते हैं एडिट मोड में और इसको मैं कर देता हूँ डिलीट और हम लोग फ्रेश स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो <clears throat> किसी भी टोपोलॉजी को जब हम लोग क्रिएट करते हैं और हम लोग स्पेसिफिकली जो है हम लोग एनिमेशन के लिए क्रिएट करने वाले हैं, तो हम लोग को ध्यान देना होता है कि जहाँ जहाँ पे डिफॉर्मेशन होने वाला है वहाँ पे उस हिसाब से उसकी टोपोलॉजी हो। तो फ़िलहाल मैं उतना डीप में नहीं बता रहा आपको, मैं ये बता रहा हूँ यहाँ main loops एटलीस्ट आपको क्रिएट करना पड़ेगा कि एक आई के लिए लूप हो गया, यहाँ पे ब्लिंकिंग होगा, फिर फेस के लिए होना चाहिए, हैंड के लिए स्पेसिफिक हम लोग को बनाना पड़ेगा एक लूप, इसके लिए बनाना पड़ेगा। तो स्टार्ट करता हूँ मैं यहाँ पे। ठीक है, तो और किस तरीके से बनाना चाहते हैं, इसे बनाने का बहुत सारा तरीका है। मेरा जो तरीका है वो बेसिकली मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे हम लोग कंट्रोल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक वर्टेक्स यहाँ पे आ गया। अभी प्रॉब्लम क्या हो रहा है, ये जो प्रॉब्लम है ये अभी इस टूल के साथ आ रहा है, मतलब ये जो स्नैप वाला जो फंक्शन है फेस नियरेस्ट, इसमें ये आ रहा है क्योंकि अभी मैंने जो क्रिएट किया वो बैक साइड से स्नैप हो गया, पता नहीं कहाँ हो गया, और उसके बाद जब मैं कर रहा हूँ तो कुछ और ही हो रहा है। खैर इसका सोल्यूशन फ़िलहाल मैं फेस प्रोजेक्ट से कर सकता हूँ इसको, फेस प्रोजेक्ट, ठीक है। ये आ गया सेंटर में, क्लिपिंग ऑन इसलिए चिपक गया है तो इसको मैं थोड़ा इधर ले लेता हूँ, क्लिपिंग ऑन कर देते हैं और अभी ये सही जगह पे है, देखिए। तो इसको अभी मैं वापस स्विच कर जाता हूँ फेस नियरेस्ट में। अभी हम लोग यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं। तो पहले इसके लिए आई के लिए क्रिएट करता हूँ मैं। तो सपोज़ मैंने यहाँ से यहाँ, और रीटोपोलॉजी में आप ज़्यादा डिटेल में काम ना करें तो बेहतर है, क्योंकि जितना आप डिटेल ऐड करेंगे उतना ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट होगा। तो मेन मेन जो इसका लूप्स है वो क्रिएट करें, या मतलब जैसे जो एक बेसिक स्ट्रक्चर है वो हम लोग पहले क्रिएट करते हैं ताकि हम लोग को बाद में तकलीफ़ ना हो, ठीक है। तो यहाँ पे आई का क्रिएट करते हैं, यहाँ पे ऐसे लिया, यहाँ पे ऐसे लिया, ठीक है, ऐसे, ये ऐसे ऐसे। और आप कोशिश कीजिए कि आपका जो दोनों साइड का जो वर्टिसेस है वो सेम हो, क्योंकि जब हम लोग इसको बंद करेंगे आँख को तो क्या होगा कि अगर वर्टिसेस सेम नहीं होगा तो वो अच्छा नहीं दिखेगा, ठीक है। तो जैसे जैसे है उसको आप मैच करते जाइए, ठीक है। यहाँ से ये हो गया, इसको हम लोग यहाँ पे मर्ज कर देते हैं एट सेंटर, ठीक है। तो ये क्रिएट हो गया। वैसे ही मैं माउथ का भी क्रिएट कर सकता हूँ, हालांकि माउथ का हम लोग बाद में देखेंगे कैसे करना है। फ़िलहाल मैं एक बेसिक ऐसे बना के छोड़ देता हूँ, ठीक है। तो इसको ऐसे कर देते हैं। यहाँ पे शिफ्टी हैंड के लिए भी करना पड़ेगा, तो कुछ इस तरीके से ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। और यही देखिए फ़ायदा है आपका फेस नियरेस्ट का। अभी मैंने जो किया, ये जो मैं कर रहा हूँ, ठीक, ये सही जगह पे है। अगर मैंने फेस प्रोजेक्ट यूज़ किया होता तो ये जो वर्टेक्स है ये हाथ के ऊपर चला आता, ठीक है। तो अच्छा है blender इस फील्ड में भी आ, काम कर रहा है। और सिर्फ ये जो प्रॉब्लम आ रहा है ये फेस, इसको हटा दूँ मैं यहाँ से तो निकल जाएगा। जब काम होगा तो इसको ऑन कर लेंगे, ठीक है। तो ये अपना हैंड के लिए हो गया, आर्म के लिए हैंड ये है, ठीक है, कोई बात नहीं। तो और इसके लिए फीट के लिए भी कर लेते हैं। तो इसको एक मैं क्रिएट नहीं कर रहा, कंट्रोल राइट क्लिक करके मैं एक वर्टेक्स क्रिएट कर सकता हूँ, बट फिर वही प्रॉब्लम होगा। उससे अच्छा है कि मैं इसको डुप्लीकेट कर लूँ और यहाँ ले लूँ, खींच लूँ, और उसके बाद यहाँ से एक दो तीन। ये थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग है और बोरिंग है, तो हो सकता है कि मैं इसको थोड़ा सा जो वीडियो है उसको थोड़ा फास्ट कर दूंगा ताकि आपका समय व्यर्थ ना हो।
ऑलराइट, तो ये हो गया, ये हो गया, इसको थोड़ा ठीक कर लेते हैं। ओके ओके ओके, और इसको ऐसे भी कर सकते हैं, अगर मान लीजिए मैं फ्रंट में गया, ये थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा हो गया, तो इसको सेलेक्ट करके इसको स्केल कर सकते हैं हम लोग जी एक्सिस पे ज़ीरो, गड़बड़ हो गया, कुछ और सेलेक्ट है इसका मतलब। हम्म, तो इसको सेलेक्ट करेंगे, एल दबाएंगे या डबल क्लिक करेंगे और स्केल जेड ज़ीरो, और एक बार ठीक है, मतलब ऐसा कुछ है नहीं, वैसे ही हो गया वापस। इसको थोड़ा सा मैं ऐसा रखूँगा, ठीक। तो ये है Main loops, और इसमें मैं क्या कर सकता हूँ, जैसे ये तो फ़िलहाल वर्टिसेस और एजेस ही हैं, तो इसको एक्सट्रूड करेंगे और स्केल करेंगे, ये क्रिएट हो जाएगा। और ये फिर से रिवर्स हो गया, शिफ्ट एन रिकैलकुलेट नॉर्मल्स, और ये दिखने लगा। शिफ्ट एक्सट्रूड स्केल, ये हो गया, एक्सट्रूड स्केल, सेलेक्ट करके शिफ्ट एन, शिफ्ट एन, ये सही है, ठीक है, ओके। तो ये Main loops हैं। फेस का करना चाहें, ये माउथ का करना चाहें तो कर सकते हैं। एक्सट्रूड स्केल, और मैं मिरर ऑन करता हूँ। राइट, बहुत ही कम मैंने डाला हुआ डिटेल्स अभी। डिटेल आप बाद में डाल सकते हैं, यहाँ पे मैं सब डिवाइड डालूंगा और उसके बाद डिटेल्स ही डिटेल्स क्रिएट हो जाएगा, बट मैं अभी फ़िलहाल नहीं उस पर करना चाहता। हम लोग को फोकस करना चाहिए जो हमारा मेन टोपोलॉजी है उसके ऊपर, ठीक है। वैसे ही ऐसे ये आप नीचे लाएंगे तो फिर एक लूप ऐसा क्रिएट होना चाहिए, बट हम लोग इसका बाद में देखेंगे। जो मेन बॉडी है उसके ऊपर इतने ही लूप्स हैं मेन, और उसके बाद फिर हम लोग इसको फिल कर देंगे बस, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे मैं इसको एक्सट्रूड कर लेता हूँ, ये यहाँ पे आ गया, ठीक है। आ, वैसे ही नीचे में यहाँ पे भी कर सकते हैं एक्सट्रूड, ठीक है। और उसके बाद फिर एक जो है मैं फेस के अराउंड क्रिएट करना चाहता हूँ, तो वो कर लेते हैं, ठीक। तो ऐसे कर लेते हैं, हम्म, देखते हैं, अगर होगा तो हम लोग बाद में निकाल भी सकते हैं। और जो मैं क्रिएट कर रहा हूँ ना वो ऐसे कर रहा हूँ ताकि मैच हो जाए, you know अगर ऐसे निकलेगा तो तो उसके हिसाब से मैं कर रहा हूँ। या अभी ऐसा करते हैं बड़ा, फिर बाद में आप आराम से ऐड कर सकते हैं। मतलब लूप्स ऐड करना और डिलीट करना कोई बड़ी बात नहीं है। कंट्रोल आर दबाएंगे आप लूप ऐड कर पाएंगे, कंट्रोल एक्स दबाएंगे और ये निकल जाएगा। हम्म, तो एक फेस के अराउंड मैंने क्रिएट कर लिया लूप, और इसको ऐसे ले लेते हैं, हम्म, बंद ही कर देते हैं इसको, ठीक है। और इसको हम लोग सॉरी फिल कर सकते हैं ऐसे। यहाँ पे कैसे करना है वो देखेंगे बाद में, ठीक है। आ, हाँ, मैं अभी यहाँ पे ये नहीं करना चाह रहा, मैं बस आपको दिखा रहा था कि Main loops कैसे कैसे क्रिएट करने हैं, वो क्रिएट कर लिया हम लोगों ने। तो नेक्स्ट वीडियो में इसको हम लोग पूरा फिल करेंगे, ठीक है। I hope कि आपको ये समझ में आप ये देखिए, ये आपको तभी समझ में आएगा जब आप ये खुद करने के लिए प्रयास करेंगे, अदरवाइज़ ये आपको आपके दिमाग के ऊपर से निकल जाएगा कि Retopology करने में जो आप उसको देख के नहीं सीख पाएंगे, आपको वो करना पड़ेगा। एक ऐसा स्किल है जो आपको करना ही पड़ेगा, जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना जल्दी समझ में आएगा। क्योंकि यहाँ पे क्या है कि कैसे कनेक्ट करना है, ये एक पज़ल की तरह होता है जिसको हम लोग को सॉल्व करना होता है, और ये तभी होगा जब आप इसके ऊपर काम करेंगे। और इसके कुछ बेसिक्स हैं वो मैंने अभी फ़िलहाल नहीं बताए हैं, बट होपफुली आप, आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। So thank you so much for watching this video. I'll see you next time. Bye bye.